हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vsonlinetips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ व्यापम में आधार लिंक करने का लिंक है वह एक्टिव कर दिया है। सो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल से ही अपने व्यापम के ऑनलाइन फॉर्म को आधार से लिंक कैसे करेंगे, अपने प्रोफाइल को आधार कार्ड से वेरीफाई कैसे करेंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप घर बैठे ही बिना किसी जो है बाहर जाए आसानी से आप अपने आधार कार्ड को अपने व्यापम के जो प्रोफाइल से लिंक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, यह नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं जो छत्तीसगढ़ व्यापम द्वारा 19 जून को जारी किया गया था। इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि सभी कैंडिडेट जो छत्तीसगढ़ व्यापम में ऑनलाइन फॉर्म भरे होंगे सभी को आधार कार्ड का नंबर है उसको व्यापम के जो प्रोफाइल है उससे लिंक करवाना आवश्यक है। जब आप अपने आधार कार्ड को छत्तीसगढ़ व्यापम के वेबसाइट से लिंक करेंगे तभी आप नया फॉर्म भर पाएंगे या आप अपने फॉर्म में सुधार कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ व्यापम पे आधार लिंक करना अति आवश्यक है क्योंकि इसके बिना ना तो आप फॉर्म भर पाएंगे न ही फॉर्म में सुधार कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आप जो छत्तीसगढ़ व्यापम की वेबसाइट पर आधार लिंक कर लेते हैं तो वह काउंसलिंग के समय भी आपका जो है काम आने वाला है। अगर आपका काउंसलिंग होगा तो आपका आधार वेरिफिकेशन होना आवश्यक है। तो चलिए जान लेते हैं कि हमें जो है आधार लिंक कैसे कराना है। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और सर्च टैब पर आकर आपको cg Vyapam लिख के सर्च कर देना होगा। यहाँ पर व्यापम की वेबसाइट दिखेगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे हमारे सामने छत्तीसगढ़ व्यापम की ऑफिशियल वेबसाइट है ओपन हो जाता है। जैसे ही आप इस पेज में नीचे आएंगे यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जितने भी यहाँ पर लेटेस्ट जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसके लिंक यहाँ पर दिए गए हैं। तो आप चाहें तो किसी भी लिंक पर जो है आप क्लिक कर सकते हैं क्योंकि हमें प्रोफाइल पर जाना है और हमें प्रोफाइल को लॉगिन करना होगा। जैसे यहाँ पर पहले लिंक पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से प्रोफाइल लॉगिन करने का पेज है वह आ जाता है। जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरे होंगे उस समय आपने जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिया होगा और जो आईडी यानी पासवर्ड बनाई होगी उसको यहाँ पर डाल देंगे। अगर दोस्तों आप जो है पासवर्ड भूल गए होंगे तो नीचे फॉरगेट पासवर्ड का यहाँ पर बटन है, वहाँ से आप अपने जो है पासवर्ड को फॉरगेट भी कर सकते हैं। अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल लेने के बाद नीचे पासवर्ड डाल देंगे और लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका प्रोफाइल है इस प्रकार से लॉगिन हो जाता है। इसके बाद जैसे ही आपका प्रोफाइल इस प्रकार से लॉगिन होगा, यहाँ पर प्रोफाइल के बगल में देख सकते हैं एक लिंक दे दिया गया है। यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि लिंक your आधार। यहाँ पर आपके आधार कार्ड को लिंक करने का जो लिंक है वह प्रोवाइड कर दिया गया है। सो आपको अपना आधार कार्ड यहाँ से वेरीफाई कराने के लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया पेज है वह ओपन हो जाता है। सबसे पहले यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। आपके आधार कार्ड को लिंक करने के लिए आप जो है बायोमेट्रिक यानी फिंगरप्रिंट के द्वारा जो है वेरीफाई करा सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको चॉइस सेंटर जाना पड़ेगा, लेकिन सेकेंड स्टेप में आप घर बैठे ही खुद के मोबाइल से ही अपना वेरिफिकेशन करा सकते हैं। देख सकते हैं ओटीपी के थ्रू आपको वेरिफिकेशन कराना होगा।
जो आपके आधार कार्ड पे रजिस्टर्ड मोबाइल है उस पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को डालकर आप आसानी से घर बैठे ही वेरिफिकेशन करा सकते हैं। इसके लिए नीचे आपको आधार नंबर लिखा हुआ आ रहा है तो आप अपने आधार कार्ड के नंबर को नीचे डाल देंगे। नीचे जो डिक्लेरेशन है यहाँ पर टिक मार्क कर देंगे, यहाँ पर राइट का निशान आ जाएगा। इसके बाद नीचे गेट आधार ओटीपी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना है क्योंकि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी आ जाने के बाद देख सकते हैं एंटर आधार ओटीपी लिखा हुआ आ रहा है। सो यहाँ पर आपको जो भी आधार कार्ड के थ्रू ओटीपी आया होगा उसको यहाँ पर एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर कर लेने के बाद यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपका ओटीपी वेरिफिकेशन है यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाता है। आपको ओके के बटन पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद जैसे ही आप इस पेज में नीचे आते हैं यहाँ पर देख सकते हैं आधार वेरीफाइड यहाँ पर प्रोफाइल लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि आपका आधार कार्ड का वेरिफिकेशन है वह सक्सेसफुल हो गया है। सो दोस्तों, इस प्रकार से आप बिल्कुल आसान तरीके से घर बैठे ही अपने आधार कार्ड को cg Vyapam के वेबसाइट से लिंक कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं।